पिछले चुनाव में आपने कहा 2020 में 12,000 वोटों का अंतर था, लेकिन उसकी तुलना में आज का जो एनडीए है वो काफी मजबूत है। चिराग पासवान भी साथ हैं, उपेंद्र कुशवाहा भी अब उनके साथ हैं।
देखिए, ऐसा <clears throat> पहले भी आप देखे होंगे, सब लोग तो उधर ही थे। चिराग पासवान भी तो कहते थे हनुमान ही है उनके उस समय भी, भले उनका घर छीन लिया गया हो, उनकी पिता की मूर्ति को गिरा दिया गया हो, उनकी पार्टी को तोड़ दिया गया हो, उनके विधायकों को ले गया गया हो या उनके एमपीओ को ले गया गया हो, तो फिर भी वो तो कहते रहे हनुमान है उनके। और सब लोग हैं वहाँ, पहले भी लोग वहीं थे, खामोखेश जो विधानसभा में मांझी जी भी वहीं थे, कुशवाहा जी भी वहीं थे, उस समय मुकेश सहनी जी भी वहाँ थे। तब भी जो है हम लोग जो है काफ़ी अच्छा हम लोगों ने लड़ाई लड़ी। तो कोई कहीं भी हो उससे फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। बात ये लोगों में जाना चाहिए कि जनता के सवाल को कौन उठा रहा है, जनता के लिए लड़ाई कौन लड़ रहा है, जनता के आवाज़ को कौन उठा रहा है और भरोसा कौन दिला रहा है और जनता को विश्वास किस पे है। तो मुझे पूरा विश्वास है कि जिस प्रकार से हमने जो सत्रह महीने के जो काम किया, दस लाख का हमने वादा किया था, मुख्यमंत्री तो नहीं बन पाए, लेकिन सत्रह महीने उप मुख्यमंत्री रह कर के हमारी महागठबंधन की सरकार ने जो पाँच लाख नौकरियां दी, तीन लाख प्रक्रियाधीन कराया, जाति आधारित गणना कराए, आरक्षण की सीमा को हम लोगों ने बढ़ाया, आईटी, स्पोर्ट्स, टूरिज्म पॉलिसी हम लोगों ने इंट्रोड्यूस कराया, लोगों के मानदेय को हम लोगों ने दुगुना कराया, चाहे तालीमी मरकज़ के हों, विकास मित्र हों, टोला सेवक हों, इनके जो हम लोगों का खास तौर पे जो आप देखेंगे जो हम लोगों का जो प्रण था, जो वचन हम लोगों ने दिए थे बीस में करेंगे, वो केवल सत्रह महीने में हम लोगों ने काफ़ी कुछ किया है।